पुलिस साना अंतरगत बीते कुछ दिनों पहले चोरी करने का मामला सामने आया था इस मामले में कारवाई करते वे पुलिस मध्यप्रदेश तक गई हाला कि इस दर्म्यान अंदेरे का फाइदा उठा कर आरूपी भागने में कामियाब हुआ लेकिन पुलिस ने 116 ग्राम सोना आरूपी से जब्त करने में कामियाबी हासल की संदर में पुलिस पायक्त मनेशिक कलवान या ने अधिक जानकारी सांजा की पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसा 6 मार्च को यशोधरा पुलिस थाना अंतरगत आने वाले हम लोग विला से चोरी होने की घटना सामनी आई थी इस मामले में आरूपियों की खोजबीन में पुलिस जुटी हुई थी पुलिस ने CCTV फुटेज चेक किये तो एक लड़का और लड़की द्वारा चोरी किये जाने की बात सामनी आई इस आधार पर पुलिस ने इस मामले में और अधिक घहराई से जाज की तब उन्हें गुप्त सूचना की आधार पर जानकारी मिली की घटना में लिप्त आरूपी दीपक से सोधिया मध्य प्रदेश में है जिसके चलते 6 मार्च को टीम मध्य प्रदेश के लिए रवाना हुई आरूपी की लोकेशन ट्रैक कर वे उसे गिरफतार करने पहुचे तब अंधेरे का फायदा उठा कर आरूपी वहाँ से भाग निकला इस संदर में पुलिस उपाय उक्तिब मनीश कलवानिया ने अधिक जानकारी साचा की फुटेज में हमको दो आरूपी दिख रहे थे जिसमें एक लड़की और एक लड़का है हमारे टीम ने तपास पतक ने और टेकनिकल टीम ने इसका तपास किया और बाकी इतर दूसरे पुलिस टेशन में जहां पर इसी वारदात हुई है उनके साथ संपर्क में आके एक आरूपी को निश्पन किया गया है जिसका नाम है दीपक सिसो दिया उसके साथ में एक और लड़की है जो बहुत एक माइनर है उसका नाम अभी तक निश्पन नहीं है ये करने के बाद हमारे टीम ने जब लोकेट किया आरोपी को तो वो मत्यप्रदेश के राजगर जिले में लोकेट हुआ वहाँ पर हमने हमारा तपास पतक भेजा आठ मार्च को हमारे टपास पतक की टीम वहाँ गई थी और उस आरोपी का पाटला करते वे गोपनी माहिती के आदार पे हमको उसका लोकेशन मिला था उसका पाटला करते वे वो अंधेरे का फायदा उठा के भाग गया बट हमको रिकवरी उसमें से हुई है जो टोटल माल च इस दर्मियान आरोपी फरार होने में तो कामियाब हुआ लेकिन पुलिस ने 116 ग्राम सोना आरोपी से जब्त करने में कामियाबी हसल की बता दे कि उकता आरोपी पर ठाने शहर समित अन्य जगहों पर पहले भी कई मामले दर्ज हैं और वो शादी भिहा के द्वारान चोरी को अंजाम देते हैं पुलिस द्वारा इस मामले में आगे की जाद चारी है कैमरा परसन अखिलेश भारत द्वाज के साथ देशा अटवा बीसे न्यूस नाकपुर